ओम नमः शिवाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। सावन के महीने में कौन से कपड़े पहनने चाहिए? दोस्तों, चार जुलाई से भगवान शिव का प्रिय सावन शुरू हो चुका है। इस महीने में भोलेनाथ की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। वैसे तो साल भर ही पूरे भक्ति भाव से भगवान शंकर की पूजा की जाती है, लेकिन सावन महीने की बात कुछ और ही होती है। इस महीने को बहुत ही ज्यादा पवित्र माना जाता है। सावन महीने में देश भर के लगभग सभी शिव मंदिरों और शिवालयों में भक्तों की खूब भीड़ लगती है। कहा जाता है कि सावन में यदि महादेव किसी जातक से प्रसन्न हो जाएं तो उनके सभी कष्टों को हर लेते हैं। यही वजह है कि लोग विधि विधान से पूजा करके शिव जी को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं। वहीं शिव जी की अधिक कृपा प्राप्त करने के लिए इस महीने में भक्तों को भगवान शिव शंकर के प्रिय रंग के कपड़े पहनकर पूजा करनी चाहिए। इससे प्रसन्न होकर महादेव आपकी हर मनोकामना पूरी कर देंगे। शिव जी सावन माह के देवता कहे जाते हैं। इस महीने में वर्षा ऋतु होने के कारण पृथ्वी पर चारों ओर हरियाली ही हरियाली दिखाई देती है। पृथ्वी पर हर ओर हरे भरे पेड़ पौधे दिखाई देते हैं, इसलिए हरा रंग भोलेनाथ को अधिक प्रिय है। यही वजह है कि शिवजी की पूजा में ज्यादातर लोग हरे कपड़े पहनना पसंद करते हैं। सिर्फ सावन में ही नहीं बल्कि भक्त शिवरात्रि के दौरान भी हरे रंग के वस्त्र धारण करते हैं। शिवजी की पूजा के दौरान आप हरे रंग के अलावा संतरी, पीले, सफेद और लाल रंग के वस्त्र भी धारण कर सकते हैं। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार इन रंगों को पूजा पाठ के लिए उपयुक्त माना जाता है। वहीं भगवान शिव शंकर की पूजा के दौरान कभी भी काले वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। मान्यता यह भी है कि रंग भोलेनाथ को पसंद नहीं है। यही वजह है कि भक्त इस रंग को सावन सोमवार की पूजा में वर्जित मानते हैं। सावन माह में शिवजी की पूजा के दौरान कभी भी मैले कपड़े नहीं पहनने चाहिए, इससे पूजा का फल शुभ प्राप्त नहीं होता। सिर्फ शिवजी ही नहीं बल्कि किसी भी प्रकार की पूजा में साफ और धुले हुए कपड़ों को ही पहनना चाहिए। ऐसा जरूरी नहीं कि पूजा के लिए नए ही कपड़े पहने जाएं, आप पुराने कपड़ों को धुलकर भी पहन सकते हैं। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें और कमेंट्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें।